किसान की खेट में लगी आग लाग से ज़्यादा का नुपसान हो गया उत्तप्रदेश महोवा जल्पद में अराज़त तत्वो ने किसान की खेट में आग लगा दी जब्रन लगाई गई आग के चलते किसान के खेट में पड़े सत्तर सिंचाई पाइक जल कर राख हो गए इसी के साथ ही चार मोहवे की पुरानी पेड भी इस आग के चपेट में आने से बुरी तरह जल गए हैं खेट पे लगाई जाने वाली आग में तक्रीबत एक लाख के नुकसान के आशों का जताई जा रही है पेडित किसान विरेंदर सिंग ने प्रशाशन से आरूपी व्यक्ति के खिलाफ पड़ी कारिवाई की मान की है पेडित किसान की अगरमाने तो चर्खारी निकासफन के बंबरारा गाउं के ही धन्नो नामक व्यक्ति इस घटना के सीधे तोर पर अंजाम दिया है जिसका खामियादा उसे भुगत ना पड़ रहा है मानचरखारी थारच के बंबरारा गाउं का है जहां अराजक तक्वों ने विरेंदर सिंध के खेट में आग लगा दी है जबरन लगाई गई आग के चलते पिरित किसान को तकریवन एकलाप का सीधा नुकसान हुगा है विरेंद्र सिंग का आरोप है कि उसी के गाउं के धन्नु ने इस वाकिये को अंजान दिया है खेत में लगी आग में संचाई के लिए रखे सत्तर पाई पर चार महुए के पुराने पेड जलकर राक हो गए है विरेंद्र सिंग प्रशोषने का दिकारियों से आरोपी धन्नु के खिलाफ सक्त कार्यवाई के मांग की है आपको आग लगने की कितने टाइम जानकारी मिली हमारे पास लगबग दो बजे के लगबग ठोन आया है दो बजे पौन आया कि आपके वहां खेट से पास आग लग गई है जब यहां आये तो चूरे पाई जलकर खास होई पार पमरारा ऐसे इस चरखारी मुझे लगबग इसकी जानकारी हुई दो बजे मेरी पास पौन आया कि यहां यहार मैं आग लगी है तो वहां से मैं बाईट लेके यहां पर आया तो यहां पर मैंने देखा है कि यह पूरे दिचार मुझे में आग भी लगी थी और यहां पर कल दो दन पहले मेरे मौझूदगी में यह सत्तर पाई लखे थी और यह जलकर राख हो गया इनकी लागत लगबग एक लागत है और अभी भी चार पेड़ों में आग लगी हुई है मौझूदगी पेड़ों में अभी भी चार में लगी हुई है अब देट मेडिया के लिए महोबा से संदीब कुमार के रिपोर्ट